नमस्कार दोस्तों, Testbook super coaching में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपके सामने लेकर के आया हूं साइंस से संबंधित जो आपका सामान्य विज्ञान है, General Science है, General Science से रिलेटेड जो वीकली करंट न्यूज हैं उनका एनालिसिस मैं आपके सामने लेकर के आया हूं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण न्यूज हैं जो आपके अपकमिंग एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित हो सकती हैं। यहाँ पर Prelims के साथ साथ जो आपका BPSC एग्जाम है या कोई भी स्टेट पीसीएस एग्जाम हो, उसमें Prelims के साथ साथ ये Mains में भी क्वेश्चंस आपके लिए दे सकती हैं। तो यहाँ पर General Science से रिलेटेड जो वीकली करंट न्यूज एनालिसिस है ये एवरी वीक आपका सैटरडे को पब्लिश होता है और जिसमें चार पांच जो वीक की इंपॉर्टेंट न्यूज है वो आपके सामने यहाँ पर रिप्रेजेंट की जाती हैं। तो दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है और इन न्यूज को हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे और यहाँ डिस्कशन के लिए जो टॉपिक है आज हमारे पास में, ये टॉपिक आपके सामने है। तो दोस्तों सभी लोगों को यहाँ पर जुड़ना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, साथ ही साथ लिंक को शेयर करना है और कमेंट करना है, लाइक भी करना है। तो दोस्तों जो आज हमारे टॉपिक हैं इस वीक के वीकली साइंस न्यूज एनालिसिस के जो टॉपिक हैं, तो पहला टॉपिक है दोस्तों हमारा क्वांटम कंप्यूटिंग। क्वांटम कंप्यूटिंग से रिलेटेड जो क्वांटम आपका क्यूसी है, क्वांटम कंप्यूटिंग है, इससे रिलेटेड सारी जानकारी के बारे में हम डिस्कस करेंगे कि क्वांटम कंप्यूटिंग रिसेंटली चर्चा में क्यों है, ठीक है, वाई इन न्यूज, ये न्यूज में क्यों है, यहाँ पर इससे संबंधित हम जानकारी को पढ़ेंगे। इसके बाद दोस्तों दूसरा हमारा टॉपिक है odd radio circle ORC, second topic odd radio circle जो आपका ओआरसी है कि विषम रेडियो जो साइकिल है आपकी, यहाँ पर विषम रेडियो साइकिल क्या है और ये चर्चा में क्यों है, ये आपका सेकंड टॉपिक होगा। इसके बाद तीसरा टॉपिक जो आपका अभी साइंस का चर्चा में है, long life span genes identified, long life span gene identified, कि यहाँ पर लंबे जीवन काल के जीन की पहचान की गई है। तो लंबा जीवन काल जो लॉन्ग लाइफ है जीन की, इसे आइडेंटिफाई किया गया है। तो ये लॉन्ग लाइफ जीन कहाँ पर आइडेंटिफाई किया गया है और यहाँ पर इसका यूज, यहाँ पर उपयोग क्या है इसके, इस बारे में हम पढ़ेंगे। इसके बाद चौथा जो आपका टॉपिक है, फोर्थ न्यूज है, ठीक है, मैमेलियन एवोल्यूशन, स्तनधारियों का विकास, मैमेलियन एवोल्यूशन, स्तनधारियों का विकास, इससे संबंधित हम टॉपिक पर डिस्कशन करेंगे कि रिसेंटली ये टॉपिक आपके न्यूज में है, चर्चा में है। यहाँ पर ये वीकली साइंस न्यूज एनालिसिस है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है जो आपके upcoming state PCS prelims as well as mains exam में बहुत ही उपयोगी साबित हो सकते हैं। और लास्ट जो आपका पांचवा टॉपिक है आपका world first operation using stem cells, world first operation using stem cells, stem cells का उपयोग करके विश्व का पहला ऑपरेशन, पहला ऑपरेशन। तो यहाँ पर किस तरीके से स्टेम सेल का यूज करके विश्व का पहला ऑपरेशन किया गया है, ठीक है, कहाँ पर हुआ है, स्टेम सेल्स क्या होती हैं, इन सारी चीजों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो जो टॉपिक है हमारे वन टू फाइव, एक से लेकर पांच तक जो वीकली साइंस न्यूज एनालिसिस है, तो सबसे पहले आइए आते हैं हम पहले टॉपिक पर। पहला टॉपिक जो हमारा है, फर्स्ट टॉपिक है क्वांटम कंप्यूटिंग।
क्वांटम कंप्यूटिंग क्या है, हम यहाँ पर देखिए सभी लोग कंप्यूटर से जुड़े हुए हैं, क्लासिकल फिजिक्स से जुड़े हुए हैं, ठीक है, क्लासिकल भौतिकी से संबंधित हैं, ठीक है। और बाइनरी में आप लोग जानते हैं कि दो डिजिट चलती है आपकी, एक आपकी जीरो चलती है और एक आपकी क्या चलती है, वन, आइदर जीरो और वन। तो यहाँ पर एक ये न्यू टेक्निक क्वांटम कंप्यूटिंग ये सामने आई है और रिसेंटली ये चर्चा में, इसके चर्चा में होने का कारण क्या है कि दुनिया भर के कई संस्थानों और कंपनियों ने, ठीक है, वर्ल्ड वाइड जो आपके इंस्टीट्यूशंस हैं या आपकी कंपनीज हैं, ठीक है, इन्होंने क्वांटम कंप्यूटर में क्या किया है, क्वांटम कंप्यूटिंग में निवेश किया है, इन्वेस्टमेंट किया है, इसको बढ़ावा देने के लिए यहाँ पर इन्वेस्टमेंट किया है। क्यों इन्वेस्टमेंट किया है, क्वांटम कंप्यूटिंग की पृष्ठभूमि क्या है, क्लियर, किस तरीके से इसकी कार्यप्रणाली है, वर्किंग क्या है, इन सारी चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो क्वांटम कंप्यूटिंग भौतिकी का उपयोग उन समस्याओं को सॉल्व करने के लिए होता है जो पारंपरिक, जो हमारे प्रचलित कंप्यूटर हैं वो नहीं कर सकते हैं। याद रखिएगा, क्लासिकल फिजिक्स के बाद जो क्वांटम कंप्यूटिंग यहाँ पर ये थ्योरी आई है, क्वांटम कंप्यूटिंग से हम ऐसी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं जो हमारे प्रचलित कंप्यूटर, जो पीसी हैं, पर्सनल कंप्यूटर्स हैं, ठीक है, वो इनको सॉल्व नहीं कर सकते हैं। स्टार्टिंग हो चुकी थी, स्टार्टिंग हुई थी 2021 में। 2021 में भारत सरकार ने 8000 करोड़ के आवंटन के साथ क्वांटम तकनीकों का अध्ययन करने के लिए क्वांटम प्रौद्योगिकी पर एक राष्ट्रीय मिशन शुरू किया था। भारत सरकार ने इस ओर ध्यान दिया था। 2021 में भारत सरकार ने इस पर 8000 करोड़ इन्वेस्ट किए थे, ठीक है, इन्वेस्ट किए थे ताकि यहाँ पर क्वांटम टेक्नोलॉजी की स्टडी की जा सके और क्वांटम प्रौद्योगिकी पर एक क्या है, राष्ट्रीय मिशन इन्होंने स्टार्ट किया था। इसके बाद भारतीय सेना ने मध्य प्रदेश में एक कम, क्वांटम कंप्यूटिंग अनुसंधान सुविधा खोली है, ठीक है। इंडियन आर्मी जो आपकी है, भारतीय सेना है, इंडियन आर्मी ने मध्य प्रदेश में एक क्वांटम अनुसंधान, ठीक है, सुविधा खोली है। और साथ ही विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग ने, Science & Technology डिपार्टमेंट ने भी पुणे में एक और सुविधा शुरू की है। इसी प्रकार की क्वांटम कंप्यूटिंग प्रकार की एक अन्य सुविधा भी क्या की है, शुरू की है। तो यहाँ पर ये इसकी पृष्ठभूमि है। अब यहाँ पर क्वांटम टेक्नोलॉजी होती क्या है, इसकी हम चर्चा करेंगे। देखिए, स्टार्टिंग में जब कंप्यूटर का एवोल्यूशन हुआ, पर्सनल कंप्यूटर आया, ठीक है, आप सभी लोग जानते हैं पर्सनल कंप्यूटर आया, धीरे धीरे इसकी जनरेशन्स आपकी बढ़ती गई, जनरेशन बढ़ती गई, ठीक है, चाहे वो आपका टू जी हो, थ्री जी हो, फोर जी हो या फाइव जी हो, क्लियर। बीसवीं सदी की शुरुआत में जो थ्योरी है आपकी भौतिकी की, ऐसा माना जाता था कि दो वस्तुएं एक ही क्षण, एक ही क्षण मतलब एक समय, एक ही टाइम पर, एक ही स्थान पर यहाँ पर कब्जा नहीं कर सकती हैं, एग्जिस्ट नहीं कर सकती हैं। मतलब ये क्लासिकल थ्योरी की अवधारणा, जो क्लासिकल थ्योरी है आपकी फिजिक्स की, इसकी अवधारणा की क्लासिकल भौतिकी कहती है, या बीसवीं शताब्दी की शुरुआत तक ऐसा माना जाता था।
कि दो वस्तुएं एक ही स्थान पर, ठीक है, एक ही समय पर क्या है, एग्जिस्ट नहीं हो सकती हैं। इस पर वैज्ञानिकों ने क्या है, जांच शुरू की। साथ ही साथ क्वांटम यांत्रिकी जो आपके उप परमाणु कण की भौतिकी है, इनके विषय में क्या हुई, स्थापना हुई। और क्वांटम टेक्नोलॉजी का यूज करके, उपयोग करके, ठीक है, यांत्रिकी के सिद्धांतों का उपयोग करके यहाँ पर जो क्वांटम तकनीक है, यहाँ पर किसके सिद्धांत पर काम करती है, यांत्रिकी, ठीक है, मैकेनिक्स जो आपकी है, मैकेनिक्स के सिद्धांत पर क्या करती है, काम करती है। क्लियर। अब यहाँ पर देखिए जो आपके पार्टिकल्स हैं, चाहे वो प्रोटॉन हो, इलेक्ट्रॉन हो, परमाणु हो, ये सब ये पार्टिकल्स हैं आपके, ये पार्टिकल्स हैं, ठीक है, इनके द्वारा जितनी भी घटनाएं प्रदर्शित होती हैं इन पर आधारित होती है। क्लियर। जो सामान्य माइक्रोस्कोप वस्तुओं के व्यवहार करने के तरीके से काफी अलग होते हैं, डिफरेंट होते हैं। जो आपकी सामान्य जो आपकी सामान्य माइक्रोस्कोपिक आपकी क्या है वस्तुएं हैं, इनका जो बिहेवियर होता है इनसे बिल्कुल क्या होता है, अलग होता है। यहां पर याद रखेंगे ये आपकी क्या है, क्वांटम टेक्नोलॉजी है। अब यहां पर देखें कि ये जो आपका डायग्राम बना हुआ है कि सुपर पोजिशन क्या है, ठीक है, सुपर पोजीशन क्या है, एंगेजमेंट क्या होता है और ऑब्जर्वेशन क्या होता है। यहाँ पर हम देख सकते हैं सुपर पोजीशन, बहुत सारे पार्टिकल एक साथ, ठीक है, एक ही जगह पर आपके क्या है, लेड अप है, यहाँ पर एक साथ आपके क्या है, लाई अप है, आप देख सकते हैं। क्लियर। एंगेजमेंट में दो वस्तुएं एक ही समय पर एक ही जगह पर क्या कर सकती हैं, एग्जिस्ट कर सकती हैं, अध्यारोपित यहाँ पर क्या है, हो सकती हैं। क्लियर। और इसके बाद आपका ऑब्जर्वेशन, तो यहाँ पर क्वांटम जो आपका है कंप्यूटिंग है, इससे हमने ऑब्जर्व किया कि यहाँ पर superposition and engagement only exist as a long as quantum particles are not observed और मेजर्ड, ठीक है, आर नॉट ऑब्जर्व्ड और मेजर्ड। समझ रहे हैं ना कि यहाँ पर सुपरपोजिशन और एंगेजमेंट ये दर्शाता है कि यहाँ पर क्वांटम कंप्यूटिंग का यूज करके कि यहाँ पर, ठीक है, एक यहाँ पर दो अलग अलग वस्तुएं एक ही समय में एक ही स्थान पर क्या कर सकती हैं, एग्जिस्ट कर सकती हैं, ये बताया गया है। क्लियर। यहाँ पर डायग्राम में जैसा कि दिखाया गया है, दर्शाया गया है आपको, ये आपका क्लियर है। क्लियर। अब यहाँ पर ये कैसे वर्क करता है, क्वांटम कंप्यूटिंग की जो वर्किंग है, कार्यप्रणाली है, वो कैसे वर्क करती है, तो आपको मालूम होगा यहाँ पर जो कंप्यूटर की मूलभूत कंप्यूटेशनल इकाई है, गणना इकाई है, वो क्या होती है आपकी बिट। क्लियर। बिट और बिट में आपने देखा है कि बिट में दो डिजिट आपकी, एक जीरो और एक आपकी वन। जीरो और वन चालू है ट्रांजिस्टर तो आपका वन है वैल्यू, और यदि बंद है तो आपकी वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी। और इसका मतलब यह है कि एक बिट में एक समय में दो वैल्यू होती है। आप सभी लोग जानते हैं कि एक बिट में एक ही टाइम पर टू आपकी क्या होती है, वैल्यूज होती हैं, आइदर जीरो, ठीक है, या फिर क्या होगा, वन होगा। इसके अलावा क्यूबिट क्वांटम कंप्यूटिंग की मूलभूत इकाई है क्यूबिट, क्यूबिट, ठीक है, यहां पर देख सकते हैं आप क्यूबिट जो आपकी है क्वांटम कंप्यूटिंग क्यूसी की क्या है, मूलभूत इकाई है। और वन या जीरो होने के बजाय सूचना को तीसरे प्रकार की अवस्था, जीरो और वन का अध्यारोपण में इनकोड करती है, ये इनकोड कर देती है, इसे बदल देती है। क्लियर? तो इस प्रकार क्यूबिट आधारित कंप्यूटिंग जो आप क्या है कंप्यूटर है, अधिक कंप्यूटेशनल मार्गों तक पहुंच सकता है। मतलब जो हम क्वांटम कंप्यूटिंग लेकर के आए हैं कि यहाँ पर हम और डिफरेंट, ठीक है, वेज तक क्या कर सकते हैं, जा सकते हैं, और इससे बहुत जटिल से जटिल समस्याओं का क्या हो सकता है, समाधान हो सकता है, सॉल्यूशन हो सकता है। इस चीज को हमें याद रखना है। क्लियर? तो यहाँ पर हमने आज जाना, किसके बारे में जाना कि क्वांटम कंप्यूटिंग क्या है, क्यों दुनिया भर के इंस्टीट्यूट्स, संस्थान, ठीक है, इस पर इन्वेस्ट कर रहे हैं, क्या रीजन है, क्योंकि यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा रिलायबल है एक नॉर्मल कंप्यूटर से। कि क्यूबिट पर आधारित जो कंप्यूटेशनल आपकी क्या है मेथड है, इसके द्वारा हम विभिन्न मार्गों तक पहुंच सकते हैं और अधिक जटिल से जटिल समस्याओं को सॉल्व कर सकते हैं जो हमारे प्रचलित कंप्यूटर नहीं कर पाते हैं। तो ये इसका क्या है, इंपॉर्टेंस है। क्लियर दोस्तों? आगे बढ़ेंगे हम। देखिए यहाँ पर ये दिखाया गया है कि quantum computing versus classical computing, quantum और आपकी क्लासिकल कंप्यूटिंग, देखो दोनों में क्या है डिफरेंस है, सामने आप देख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर जीरो और वन और यहाँ पर रिप्रेजेंट आइदर जीरो और one, transistor which can represent either zero और वन। क्लियर? इसके बाद पावर इंक्रीजेस और यहाँ पर power increases in one ratio one, और यहाँ पर देखिए एक्सपोनेंशियल रेशो में पावर इंक्रीज होती है। और यहाँ पर देखिए, ठीक है, क्लासिकल मेथड में किस तरीके से आपकी जाती है कि x into x into x इस तरीके से जाती है। तो यहाँ पर देखिए बहुत ज़्यादा डिफरेंस है दोनों में। ये मोर रिलायबल है आज के समय के लिए जो आपका है। ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर जो आपका क्वांटम कंप्यूटिंग है आपका मोर रिलायबल है, ये ज़्यादा रिलायबल है आज के समय के लिए, क्योंकि यहाँ पर डे बाय डे बढ़ते वर्कलोड के कारण जो पर्सनल कंप्यूटर है आपके जटिल समस्याओं का निराकरण करने में असमर्थ होते हैं। इसलिए क्वांटम कंप्यूटिंग के द्वारा हम जटिल से जटिल समस्याओं को क्या कर सकते हैं, सॉल्व करते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। इसलिए यहाँ पर दुनिया भर के, ठीक है, संस्थानों ने क्वांटम कंप्यूटिंग में क्या किया है, इन्वेस्ट किया है। तो ये पहली न्यूज है साइंस एंड टेक की। इसके बाद दोस्तों आगे बढ़ेंगे हम दूसरी न्यूज की ओर। दूसरी न्यूज आपकी है विषम रेडियो मंडल, जो आपका है विषम रेडियो मंडल ORC odd radio circles, odd radio circles की हम यहाँ पर चर्चा करेंगे। भारतीय वैज्ञानिकों ने हाल ही में, भारतीय जो वैज्ञानिक हैं, इंडियन साइंटिस्ट हैं, इनकी न्यू रिसर्च के अकॉर्डिंग रेडियो मंडल ORC सुपरनोवा विस्फोट या बड़े पैमाने पर ब्लैक होल से आते हैं। इनका मानना है, इन्होंने बताया है कि जो आपके विषम रेडियो मंडल ORC हैं, सुपरनोवा विस्फोट या बड़े पैमाने पर ब्लैक होल से क्या है आ सकते हैं। इनका ऐसा मानना है, इनकी ये रिसर्च है, इसलिए यहाँ पर ये चर्चा में है।
हाल ही में यहाँ पर भारतीय वैज्ञानिकों के न्यू रिसर्च के अकॉर्डिंग जो आपके ऑड रेडियो सर्कल्स हैं, ठीक है, या तो सुपरनोवा विस्फोट, सुपरनोवा एक्सप्लोजन, या फिर बड़े पैमाने पर ब्लैक होल से क्या है आ सकते हैं। अब यदि बात करें कि ओआरसी क्या है, तो देखिए ऑड रेडियो जो सर्कल्स हैं एक बहुत बड़ी अस्पष्टीकृत खगोलीय वस्तु है। यहां पर देखिए इमेज में आप देख सकते हैं बहुत बड़ी, ठीक है, अस्पष्टीकृत क्या है, ये खगोलीय वस्तु है, मतलब इसके बारे में स्पष्ट नहीं है, अनएक्सप्लेन्ड है। ये जो आपके ऑड रेडियो सर्कल्स हैं ये आपके अनएक्सप्लेन्ड हैं, इनके बारे में कोई भी स्पष्ट अवधारणा नहीं है। और हमारी जो मिल्की वे है, गैलेक्सी है, थ्री मिलियन प्रकाश वर्ष के व्यास से पचास हजार गुना अधिक है। मतलब इसका जो व्यास है, डायमीटर है, हमारी मिल्की वे जो हमारी गैलेक्सी है इसके थ्री मिलियन प्रकाश वर्ष के व्यास से पचास हजार गुना क्या है, अधिक है। क्लियर। और ये रेडियो तरंग दैर्ध्य पर आधारित है, साथ ही साथ गोलाकार, और इसके जो किनारे होते हैं, इसके जो बॉर्डर्स होते हैं वो बहुत ज्यादा कैसे होते हैं, चमकीले होते हैं, चमकीले होते हैं, ब्राइटनेस वाले होते हैं, ठीक है। इसे पहली बार फर्स्ट टाइम 2019 में ऑस्ट्रेलियन स्क्वायर के एम, ठीक है, जो आपके हैं एरे पाथफाइंडर ASKP का उपयोग करके खोजा गया था, ठीक है। याद रखिएगा जो यहाँ पर है ऑस्ट्रेलियन जो आपका है ऑस्ट्रेलियन, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है Australian square K M array pathfinder ASKP का उपयोग करके खोजा गया था। हालांकि ORC दृश्यमान इंफ्रारेड और एक्सरे टेलीस्कोप में नहीं पाए गए हैं। जो ORC है आपके, ऑड रेडियो सर्कल्स हैं आपके, ये दृश्यमान, ठीक है, इंफ्रारेड जो आपकी विजिबल लाइट है या इंफ्रारेड लाइट है या एक्सरे है, इन टेलीस्कोप में पाए नहीं गए हैं। तो इसलिए यहाँ पर ORC, ठीक है, जो आपका ऑड रेडियो सर्कल्स है अभी न्यूज में है। तो यहाँ पर ये सेकंड न्यूज है वीक की, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका, ठीक है। Prelims as well as mains के एग्जाम में भी इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चंस आपका एग्जाम में पूछा जा सकता है, याद रखिएगा कि what is odd radio circles, कि ऑड रेडियो सर्कल्स आपके क्या हैं। इसके बाद आगे बढ़ेंगे हम, अगली न्यूज की ओर बढ़ेंगे हम, तीसरी न्यूज, थर्ड न्यूज जो है साइंस एंड टेक की, ठीक है। यहाँ पर वीकली साइंस न्यूज एनालिसिस में जो थर्ड न्यूज आपकी है, क्वेश्चंस आपका बन सकता है कि genes responsible for long life span of banyan and जो आपका है पीपल ट्रीज आइडेंटिफाइड, कि यहाँ पर लंबी उम्र के जीन की पहचान की गई है, लंबी उम्र के जीन की पहचान, genes responsible for long life span of banyan and peepal trees identified, याद रखिएगा। Indian Institute of Research and यहाँ पर जो है आपका एजुकेशन एंड रिसर्च, ठीक है, I I S R, I I S R, ठीक है, आई I S E R, यहाँ पर याद रखिएगा जो आपका है I I S E R, Indian Institute of, ठीक है, एजुकेशन रिसर्च एंड यहाँ पर जो आपका है साइंस एजुकेशन एंड रिसर्च, के जो वैज्ञानिक हैं, शोधकर्ता हैं, यहाँ पर रिसर्चर्स हैं, इन्होंने बरगद बरगद का रासायनिक नाम देख सकते हैं यहाँ पर फाइकस बेंगालिसिस, यहाँ पर है फाइकस बेंगालेंसिस और पीपल फाइकस रिलीजियोसा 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 के पत्तों के ऊतकों का, टिश्यूज के नमूनों का इन्होंने क्या किया है, अध्ययन किया है और यहाँ पर एक संपूर्ण जीनोम का अनुक्रमण किया है, संपूर्ण जीनोम का अनुक्रमण किया है और आइडेंटिफाई किया है कि यहाँ पर यहाँ लॉन्ग लाइफ स्पैन जीन्स इन्हें मिला हुआ है। अब इस कार्य से क्या अनुमान वैज्ञानिकों ने लगाए हुए हैं और किस निष्कर्ष पर पहुंचे हैं, तो इस कार्य ने बरगद के मामले में 17 जीन और पीपल के 19 जीन की पहचान करने में मदद की है। साइंटिस्ट को पीपल के 19 जीन्स और बरगद के कितने जीन्स मिले हैं आपके 17 मिले हैं, क्लियर। और जिसमें अनुकूली विकास के कई लक्षण हैं जो इन दो फाइकस प्रजातियों के लंबे समय तक जीवित रहने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। कि इनकी जो एज है, आपको मालूम होगा कि बरगद और बरगद जो आपका है या पीपल का वृक्ष है, ट्रीज है, इनकी बहुत ज़्यादा क्या होती है, एज होती है। और इस लॉन्ग एज का कारण क्या है कि जो यहाँ पर सेवनटीन जीन्स बरगद के पेड़ में है, शोधकर्ताओं ने खोजे हैं, और जो नाइनटीन जीन है, क्लियर, इनमें अनुकूली विकास के ऐसे कई लक्षण हैं जो इन दोनों, ठीक है, पौधों को लंबे समय तक जीवित रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। जो आपका फाइकस रिलीजियोसा है यानी पीपल है के बारे में यदि इसकी बात करें तो फाइकस रिलीजियोसा या पवित्र अंजीर की एक प्रजाति है जो भारतीय उपमहाद्वीप, ठीक है, देखा होगा पीपल आप सभी ने, और इंडो चाइना में पाई जाती है, क्लियर। और ये किस परिवार से रिलेटेड है, मॉरिशी परिवार से संबंधित है। और बरगद के पेड़ की उम्र 200 से 500 साल तक, क्लियर, और साथ ही साथ पीपल के पेड़ की उम्र 2500 साल तक जीवित रह सकते हैं। अब आप समझ सकते हैं कि कितने लॉन्ग टाइम तक इनको जीवित रखने में महत्वपूर्ण भूमिका यहाँ पर जीन निभाते हैं। तो यहाँ पर IISER जो आपका है, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ, ठीक है, साइंस एजुकेशनल एंड रिसर्च के वैज्ञानिकों ने बरगद और पीपल के पेड़ में न्यू, ठीक है, जीनोम, लाइफ स्पैन जीनोम की क्या है, आइडेंटिफाई किया है, खोज की है, याद रखिएगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आपके मेंस पर्पस से महत्वपूर्ण हो सकता है, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे हम। अगला प्रश्न यहाँ पर जो आपका है, अगला जो टॉपिक है आपका करंट न्यूज एनालिसिस का, जो आपका है साइंस करंट न्यूज एनालिसिस का, स्तनधारी विकास, मैमेलियन एवोल्यूशन। देखिए स्तनधारी विकास, इस पृथ्वी पर बहुत सारी प्रजातियां स्तनधारियों की पाई जाती हैं, हम सभी को मालूम है। स्तनधारी क्या होते हैं, ठीक है, जो आपके हैं मैमेलियन, जो आपका वर्ग है, क्लास है, यहाँ पर जो मैमेलियन वर्ग से ये क्या होता है, तो देखिए स्तनधारी वो जीव हैं जिनमें दो जोड़ी स्तन ग्रंथियां पाई जाती हैं और ये अपने बच्चों को क्या करते हैं, दूध पिलाते हैं।
इनकी अधिकांश प्रजातियां स्थल में पाई जाती हैं, लेकिन कुछ प्रजातियां समुद्र में जैसे ब्लू व्हेल है और कुछ पेड़ों पर उड़ते हुए पक्षी जैसे कि चमगादड़ होते हैं, ये भी आपके क्या है, स्तनधारी में आते हैं। क्लियर। स्तनधारियों में देखा जाए तो ब्लू व्हेल, ठीक है, ब्लू व्हेल जो आपका है ये सबसे बड़ा क्या है, स्तनपायी है, ये सबसे बड़ा स्तनधारी है। और हम आप भी किस में आते हैं, स्तनधारी कैटेगरी में ही आते हैं। तो यहाँ पर हाल ही के अध्ययन के अनुसार यदि हम बात करें कि यहाँ पर हाल ही के अध्ययन मतलब रिसेंटली स्टडीज के अकॉर्डिंग स्तनधारियों का विकास गोंडवाना लैंड में हुआ है, ऐसा माना गया है। कहां पर? गोंडवाना लैंड में। ठीक है, जो आपका भारतीय उपमहाद्वीप है ये किसका पार्ट है, गोंडवाना लैंड का पार्ट है। और ऐसा माना गया है कि इनका विकास जो है, ठीक है, भूगर्भ लाखों साल पहले सुपर कॉन्टिनेंटल पेंजिया से बना था, ना कि इसके समकक्ष उत्तरी जो आपका लॉरेशिया है वहां पर हुआ था, ये बोला गया है। सुपर कॉन्टिनेंट पेंजिया से बना था। यहां पर दक्षिणी भूभाग जो आपका है, जैसे गोंडवाना लैंड कहते हैं, ये आपका दक्षिणी भूभाग है, और जो आपका उत्तरी भूभाग है इसे हम क्या बोलते हैं, लॉरेशिया कहते हैं, याद रखिएगा। अब ये किस बेसिस पर यहां पर शोधकर्ताओं ने जानकारी दी है कि जो आपके स्तनधारी इनका विकास गोंडवाना लैंड में हुआ है ऐसा माना गया, किस बेसिस पर इन्होंने कहा है? तो इन्होंने स्टडी की है पहुंचने के लिए मेडागास्कर जो आपका है, क्लियर, दक्षिण अमेरिका और साथ ही साथ भारत में पाए जाने वाले जीवाश्मों के दाढ़ का अध्ययन किया है, स्टडी की है, जो जीवाश्म पाए जाते हैं इनकी स्टडी की है। मेडागास्कर, ठीक है, इसके अलावा दक्षिणी अमेरिका और भारत में जो जीवाश्म पाए गए हैं इनकी स्टडी की है, और इसके अनुसार इन्होंने बताया है कि जो मैमेलियंस जो आपका एवोल्यूशन है वो कहाँ हुआ है, आपका गोंडवाना लैंड में हुआ है, ऐसा माना गया है, ना कि लॉरेशिया में। इसके बाद हम देखेंगे आगे स्तनधारी। आपको मैंने बताया कि स्तनधारी, ठीक है, वो जीव हैं जिनमें दो जोड़ी क्या होती हैं, दुग्ध ग्रंथियां आपकी क्या है, पाई जाती हैं, और ये अपने बच्चे को क्या करते हैं, दुग्ध पान कराते हैं, दुग्ध पिलाते हैं। इनकी सेवरल्स ऑफ प्रजातियां पाई जाती हैं, अधिकांश प्रजातियां इनकी स्थल में ही हैं, कुछ जल में, लाइक व्हेल है आपका, समुद्री भालू है आपका, क्लियर, और ऊद बिलाव है आपका। इसके अलावा कुछ पेड़ों पर जैसे कि पक्षियों में चमगादड़, ये आपके मैमल्स हैं, और हम और आप भी क्या है, मैमल्स हैं। स्तनधारी गर्म खून, ठीक है, इनका जो ब्लड होता है कैसा होता है, हॉट होता है, और जिनके बाल और कशेरुक तीन समूहों से युक्त होते हैं, तीन चैम्बर्स होते हैं, तीन चैम्बर्स, क्लियर। इसके अलावा मोन्ट्रेम्स आदिमधारी, यहाँ पर जो आपके हैं आदिम स्तनधारी इनको बोला गया है, आदिम स्तनधारी हैं जो बड़े अंडे देते हैं, और मूत्र जनों यहाँ पर बड़े अंडे देते हैं, याद रखिएगा, और मूत्र जननांगी और पाचन तंत्र के लिए एक सामान्य क्या करते हैं, उद्घाटन करते हैं। इसके अलावा मर्सुपियल्स जो आपके हैं, मर्सुपियल्स, ये भी याद रखिएगा कि जो आपके मर्सुपियल्स स्तनधारी हैं, ठीक है, मर्सुपियल जो आपके हैं मर्सुपियल जो आपके स्तनधारी हैं, इनके बारे में भी याद रखिएगा कि मर्सुपियल स्तनधारी ऐसे स्तनधारी आपके होते हैं। यहाँ पर जो मर्सुपियल स्तनधारी की बात की हमने कि मर्सुपियल स्तनधारी ऐसे स्तनधारी हैं जिनके बच्चे अधूरे विकसित पैदा होते हैं, ठीक है, क्योंकि इनमें एक थैली पाई जाती है, मालूम होगा आपको। कंगारू को देखा है आप सभी लोगों ने, कंगारू, कंगारू को आप सभी लोगों ने देखा होगा। मार्सुपियल्स ये भी मैमल्स हैं आपके, स्तनधारी हैं, लेकिन इनमें अधूरे बच्चे क्या होते हैं, जिनके बच्चे अधूरे, ठीक है, विकसित जो आपके हैं अधूरे विकसित पैदा होते हैं, क्योंकि इनका जो विकास होता है माँ के पेट में एक थैली पाई जाती है और उस थैली को हम क्या कहते हैं, मर्सोपियन थैली। उस थैली के अंदर क्या है, विकास होता है। एग्जाम्पल के लिए कंगारू का एग्जाम्पल ले सकते हैं, क्लियर। और साथ ही साथ प्लेसेंटल भ्रूण को विकास के अंतिम चरण तक ले जाते हैं। प्लेसेंटल जो आपका विकास होता है इसके विकास को ये अंतिम चरण तक ले जाते हैं, याद रखिएगा। तो यहाँ पर देखिए स्तनधारियों की हमने जो बात की हुई है कि जो आपके मैमल्स हैं, ठीक है, गर्म खून वाले स्तनधारी क्या होते हैं, स्तनधारी जिनमें दो जोड़ी क्या होती हैं आपकी दुग्ध ग्रंथियां पाई जाती हैं और अपने बच्चों को क्या करते हैं, ये दूध पिलाते हैं, क्लियर। मॉन्ट्रेम्स आदिम स्तनधारी हैं जो बड़े अंडे देते हैं और मूत्र जननांगीय पाचन तंत्र के लिए एक सामान्य तरीके से उद्घाटन करते हैं। मर्सुपियंस ऐसे जो आपके हैं, मर्सुपियल्स ऐसे स्तनधारी हैं जिनके अधूरे बच्चे पैदा होते हैं, यानी कि अविकसित बच्चे पैदा होते हैं। इनका विकास जो माँ के पेट में पाई जाने वाली मर्सोपियन थैली उसमें होता है और प्लेसेंटल भ्रूण को विकास के, ठीक है, अंतिम चरण तक ये ले जाते हैं। तो हाल ही में यहाँ पर जो आपके हैं, ठीक है, मैमल्स जो विकास है ये चर्चा में है, क्योंकि यहाँ पर हाल ही में वैज्ञानिकों ने, शोधकर्ताओं ने बोला है कि यहाँ पर जो आपके मैमल्स हैं, आपके स्तनधारी हैं, इनका विकास कहाँ माना गया है, माना है इन्होंने, ठीक है, गोंडवाना लैंड में माना है। ये सारे देखिए आपके स्तनधारी हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं जितने भी आपके जीव हैं ये सारे के सारे आपके क्या हैं, स्तनधारी जीव हैं, ठीक है। यहाँ पर सारे के सारे जीव आपके, ठीक है, आपका स्तनधारी, ये सब जीव बने हुए हैं आपका सारे के सारे जीव। और हम और आप मनुष्य भी क्या है, स्तनधारी है। वेल सबसे बड़ा क्या है, स्तनधारी है, ये चीज याद रखिएगा, क्लियर। अब यहाँ पर देखेंगे गोंडवाना और लॉरेशिया के बारे में यदि हम देखें, पेंजिया जो एक पार्ट था स्टार्टिंग में, जब ये टूटा तो उत्तरी अमेरिका के उत्तरी महाद्वीप और यूरेशिया के जो आपके हैं, उत्तरी अमेरिका के उत्तरी, यहाँ पर जो आपके हैं उत्तरी महाद्वीप और यूरेशिया, अंटार्कटिका, भारत, दक्षिण अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और अफ्रीका के दक्षिणी महाद्वीपों से क्या हो गए, अलग हो गए। उत्तरी अमेरिका के उत्तरी महाद्वीप और यूरेशिया, अंटार्कटिका, भारत, दक्षिण अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और अफ्रीका के दक्षिणी महाद्वीपों से क्या हो गए, ये अलग हो गए थे। तो बड़े जो उत्तरी महाद्वीप को हैं उनको लॉरेशिया बोला गया है और जो आपके दक्षिणी महाद्वीप हैं उसे क्या बोला गया है, गोंडवाना लैंड कहा गया है, याद रखेंगे, क्लियर। यहाँ पर एक इमेज है, इमेज से मैं आपको क्लियर कर देना चाहूंगा। ये आपका पेंजिया जब आपके सारे कंपाइल थे, आपके कंबाइन थे, गोंडवाना यहाँ पर लॉरेशिया, ठीक है, और जो आपका क्या है गोंडवाना है, और ये मॉडर्न वर्ल्ड है, इन सबको अपन मिला दें तो देखिए यहाँ पर ये आपका है, ये पेंजिया है आपका, जब ये टूटा ये अलग अलग हुआ तो यहाँ पर इस तरीके से, ठीक है, यहाँ पर एवोल्यूशन हुआ आपका, इस तरीके से क्या हुआ, विकास हुआ, मॉडर्न वर्ल्ड का विकास हुआ। तो आज की ये न्यूज आपकी के स्तनधारियों का विकास गोंडवाना लैंड में माना है हाल ही में शोधकर्ताओं ने। इसके बाद आगे बढ़ेंगे हम, ठीक है, यहाँ पर वीकली साइंस न्यूज एनालिसिस में आज की ये अंतिम न्यूज इस वीक की लास्ट न्यूज है। हाल ही में यहाँ पर स्टेम सेल, नाम सुना होगा सभी ने, स्टेम सेल का उपयोग करते हुए दुनिया का पहला ऑपरेशन किया गया है। स्टेम सेल का यूज करते हुए दुनिया का पहला ऑपरेशन किया गया है। क्लियर? तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि इंग्लैंड में एक हार्ट सर्जन ने प्लेसेंटा से स्टेम सेल का उपयोग करके दुनिया का पहला ऑपरेशन किया है। प्लेसेंटा से स्टेम सेल का यूज करके दुनिया का पहला, ठीक है, ऑपरेशन किया है। स्टेम सेल क्या होती हैं आपको मालूम होगा। स्टेम सेल्स, ठीक है, देखिए घावों को भरने के लिए या नई संतति कोशिकाओं को जन्म देने के लिए या कहीं पर भी कोशिका के विकास के लिए, मतलब ये ऐसी सेल्स हैं, स्टेम कोशिकाएं, वे कोशिकाएं हैं जिनमें विशेष कार्यों को करने वाली अन्य सभी कोशिकाएं क्या हो सकती हैं, उत्पन्न हो सकती हैं। ठीक है, इनका विभाजन होता है और जब ये विभाजित होकर के, ठीक है, क्या करती हैं, अधिक कोशिकाएं बनाती हैं, जिनको हम क्या बोलते हैं, संतति कोशिका कहते हैं। क्लियर? एक स्टेम सेल में जो आपका है स्टेम सेल मचान वास्तुकला विकसित करना, संवहनी कोशिका और अंतर्वृद्धि का समर्थन करता है, घाव को भरने, देखिए सब यूज है। क्लियर? घाव को भरने, पुनर्नियोजी दवा को बढ़ावा देता है, जो हड्डी, उपास्थि, रक्त वाहिका, त्वचा, यहाँ पर कंडरा और तंत्रिका क्षति के उपचार में प्रभावी है। मतलब ये यहाँ पर बहुत ही उपयोगी सेल हैं। स्टेम कोशिकाएं वे कोशिकाएं हैं जिनसे विशेष कार्यों को करने वाली अन्य सभी कोशिकाएं क्या होती हैं, उत्पन्न होती हैं। सही परिस्थिति में, ठीक है, यहाँ पर सुटेबल कंडीशन में स्टेम सेल डिवाइड होकर के अन्य सेल की उत्पत्ति करती हैं, जिन्हें हम क्या बोलते हैं, संतति कोशिकाएं कहते हैं। क्लियर? स्टेम सेल के वर्ग देख सकते हैं, घाव को भरने, पुनर्नियोजी दवा को बढ़ावा देने, हड्डी, उपास्थि, रक्तवाहिका, त्वचा, कंडरा और तंत्रिका क्षति के उपचार में क्या होती है, प्रभावी होती हैं। अब इस ऑपरेशन का इंपॉर्टेंस क्या है कि यहाँ पर जो प्लेसेंटा के, यहाँ पर प्लेसेंटा का यूज करके स्टेम सेल से जो पहला ऑपरेशन किया गया है, तो इसका इंपॉर्टेंस क्या है कि ये तकनीकी विकसित करने में मदद कर सकता है ताकि जन्मजात हृदय रोग के साथ पैदा हुए बच्चों को अधिक ऑपरेशन की आवश्यकता ना पड़े। जन्मजात हृदय रोग, ऐसे बच्चे जो जन्म से ही क्या है, हृदय रोग से क्या है, पीड़ित हैं, उनका जो इलाज है, उनका जो ट्रीटमेंट है वो क्या है, इजीली किया जा सके, आसानी से किया जा सके।
यहाँ पर हमें क्या मिली है, सफलता मिली है। तो हाल ही में यहाँ पर जो यहाँ पर इंग्लैंड के एक हार्ट सर्जन है, उन्होंने स्टेम सेल का यूज करके, ठीक है, सफलतापूर्वक पहला ऑपरेशन किया हुआ है। यहाँ पर डायग्राम में देख सकते हैं आपका स्टेम सेल्स ये आपका बना हुआ है किस तरीके से, ठीक है, यहाँ पर ब्लड सेल्स हैं या आपकी गट सेल्स हैं या कार्डियक मसल्स हैं, ये सारी चीज़ें आपकी बताई गई हैं, ठीक है। Stem cells are taken from placenta और फिल्टर्ड फ्रॉम बोन मैरो। इसके बाद सेकंड पॉइंट में देख सकते हैं the cells are injected into the heart's damage areas, ठीक है, हार्ट डैमेज एरियाज। और इसके अलावा यहाँ देख सकते हैं the cells grow new blood vessels and heart muscles, ठीक है, ये सेल्स जो आपकी स्टेम सेल्स हैं न्यू ब्लड वेसल्स को क्या है ग्रो कर सकती हैं, ठीक है, और यहाँ पर हार्ट मसल्स को ग्रो कर सकती है। Stem cells are taken from placenta, placenta से टेक यहाँ पर प्लेसेंटा की यूज से स्टेम सेल का उपयोग करके जो पहला ऑपरेशन किया गया है, तो ये बहुत ही फायदेमंद है कि जो जन्मजात हृदय रोग से क्या है प्रभावी बच्चे हैं, ठीक है, उनका इजिली क्या हो सके, ट्रीटमेंट हो सके। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो वीकली साइंस न्यूज, ठीक है, एनालिसिस है, ये पांच इस वीक की टॉप फाइव पे इंपॉर्टेंट आपकी साइंस न्यूज थी और ऐसी ही न्यूज एवरी वीक आपको एवरी वीकेंड पर मिलेगी, ठीक है। तो हमारे साथ जुड़े रहिए, testbook super coaching channel को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करना है, ठीक है, लाइक भी करना है। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीक में, तब तक के लिए सभी को नमस्कार, जय हिंद।